हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, कैसे हो आप? देखिए कितना प्यारा trouser बनाए हैं। चलिए बनाते हैं। इसके लिए एक लंबा पट्टी ले लिए हैं और इसका चौड़ाई पाँच इंच में है और हम इसे आधा आधा इंच में इस तरह से हम फोल्ड कर रहे हैं, चुन्नट लगा रहे हैं। इस तरह से हम आधा आधा इंच में चुन्नट लगा रहे हैं। देखिए इस प्रकार से। देखिए ये पूरा लग के कंप्लीट हो गया है एक साइड का। अब दूसरी ओर हमारा जो चुन्नट बना हुआ है इसे ही बराबर लेते हुए हम दूसरी ओर बराबर इसे सिलाई कर लेंगे। इसे हम बराबर से जो दूसरी ओर सिला हुआ है उसी बराबर से हम सिलाई करेंगे, एकदम बराबर से। आराम से पकड़ते हुए इसे हम बराबर रखते हुए हम एडजस्ट करते हुए हम सिलाई कर लेंगे। देखिए हमारा कंप्लीट हो गया है। चलिए इसे किनारे रख देते हैं। ये हमारा trouser है। इसका ऊपर बीचों बीच जो बंद भाग है, मैं ढाई इंच में ऊपर में निशान लगा रही हूँ और इस तरह से हम राउंड कर लिए हैं इस तरह से, और इसे cutting कर लेते हैं। palazzo pant दोनों में बना सकते हैं। देखिए इस तरह से खोल लिए हैं तो इस प्रकार से डिज़ाइन में आया है। और एक चौकन चौकन पट्टियाँ ले लिए हैं इस तरह से, और इस इसे हम इस तरह से मोड़ लेंगे। इस तरह से भी रख सकते हैं या इस तरह से भी। देखिए इस तरह से हम सिलाई कर रहे हैं। इस तरह से हम बीचों बीच कोने, एक कोने से दूसरे कोने तक सिलाई कर लेंगे। हमें इसे cutting भी करना है तो हम बराबर से सिलाई करेंगे। इस तरह से सिल लेंगे पूरे को। देखिए सिलाई हो गया है। और जो हमारा सिलाई हुआ है इसको जस्ट बाजू से ही cutting कर लेंगे। इस तरह से cutting कर लेंगे। देखिए मेरा cutting हो गया है। अब भी सेंटर से हम हल्का सा दूरी से हम इस तरह से लगाते जाएंगे। जो देखिए जो डिजाइन बना हुआ है वो नीचे की ओर आएगा। इस प्रकार से हम पूरे को एडजस्ट करते हुए हम लगा लेंगे। देखिए एक ओर का कंप्लीट हो गया है। अब दूसरी ओर कंप्लीट इसी तरह से करेंगे। इसके बराबर से देख लेंगे कितनी दूरी में है और इस तरह से हम पलटी कर लेंगे कपड़े को इस तरह से, और हम इधर से लगाना स्टार्ट कर लेंगे किनारे से। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बन के तैयार होगा। आप भी ज़रूर ट्राई करिए अपने trouser में, स्लीव में भी बना सकते हैं।
देखिए कंप्लीट हो चुका है। और इसे हम पलटी करके ऊपर से एक सिलाई कर लेंगे। देखिए बीचों बीच एक ज़्यादा गैप लग रहा है, हम जानबूझ के बीचों बीच एक और बराबर से लगा लेंगे। देखिए बीचों बीच एक लगा लेंगे इस तरह से। देखिए कंप्लीट होने वाला है ये हमारे ऊपर से सिलाई करने का। देखिए कंप्लीट हो गया है। चलिए ये नीचे में हम इसे दो इंच का जो पट्टी लेके हम इसे इस तरह से सिलाई कर लेंगे। अगर हम चाहें तो इसे पूरा कवर भी कर सकते हैं, पर हम पट्टी लगा रहे हैं इस तरह से। एक प्रेस सिलाई कर लेंगे और हम इसे इस तरह से मोड़ भी सकते हैं या फिर इसमें लेस भी लगा सकते हैं। तो चलिए इस तरह से मोड़ के भी रख सकते हैं सादा सिंपल में, या फिर लेस भी लगा सकते हैं। तो इस तरह का पतला लेस है मेरे पास वाइट कलर में, तो मैं इसे लगा लेती हूँ। देखिए इसे अंदर दबाते हुए लगा लेंगे। देखिए लेस लग के कंप्लीट हो गया है। और हमारा trouser को अब इस तरह से हम रख के एडजस्ट करते हुए पिनअप कर लेंगे, ताकि हमारा इधर सिलाई के समय इधर उधर ना खिसके। तो इस तरह से हम पिन लगा के एडजस्ट कर लेंगे और ऊपर से सिलाई कर लेंगे। इसके ऊपर लेस लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। चलिए लेस लगा लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से हम लेस लगा लेंगे। इससे बहुत प्यारा लुक आएगा लेस की वजह से। हमारा पूरा डिज़ाइन दिखेगा कि डिज़ाइन बना किस तरह से है। तो आप भी लेस लगाने की कोशिश करिए। लेस नहीं लगाते हैं तो कोई डोरी उरी भी लगा सकते हैं। एक ऊपर में सिलाई कर लेंगे। देखिए ऊपर में सिलाई हो गया है और इस तरह का मोती मेरे पास छोटे छोटे मोती है तो लाइट से दिख नहीं रहा है, लेकिन बहुत प्यारा लग रहा है। और इस तरह से चलिए फिटिंग कर लेते हैं।
देखिए फिटिंग हो गया है और देखिए बन के पूरा तैयार है, कितना प्यारा लग रहा है। पहले इस्त्री कर लीजिए, उसके बाद देखिएंगे कितना प्यारा लगेगा। मैं ऐसे ही आपको दिखा रही हूँ। इस्त्री करने से और भी फिनिशिंग से दिखेगा। देखिए कितना प्यारा तैयार होके आ गया है हमारा। चलिए लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। देखिए मैं पहन के आपको दिखाती हूँ किस प्रकार से बना हुआ है। देखिए कितना प्यारा लुक आया है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको पूरा वीडियो देखने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.